डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम कंपोजिशन या राइटिंग सेक्शन में आर्टिकल लिखना सीखेंगे। सबसे पहले हम आर्टिकल का यूज़ देखेंगे कि क्या यूज़ है इसका आर्टिकल लिखने का। So this is expression of personal opinions related to different topics. तो आर्टिकल आपका व्यक्तिगत क्या अनुभव है या क्या नॉलेज है, उसको जब आप एक्सप्रेस करते हैं, उसे आप बताते हैं लिख करके दूसरों को, तो उसे आर्टिकल कहते हैं। ये आर्टिकल अलग-अलग विषयों पे हो सकता है, अलग-अलग विषयों पे आपके अनुभव, आपका ज्ञान, आपका नॉलेज, ये सभी आप यूज़ कर सकते हैं एक आर्टिकल लिखने के लिए। एज यूजुअल राइटिंग सेक्शन में क्या फॉर्मेट होना चाहिए, क्या स्ट्रक्चर होना चाहिए लिखने के लिए, वो हम देखेंगे यहाँ पे। सबसे पहले आप टॉप पे आर्टिकल या आर्टिकल राइटिंग वर्ड लिखेंगे ताकि ये स्पष्ट रहे कि आप क्या लिखने जा रहे हैं। फिर आप टाइटल देंगे या हेडिंग देंगे उस आर्टिकल का। फिर बाई वर्ड लिख करके इस तरह से कॉलम दे करके आप लिखेंगे अपना नाम कि ये आर्टिकल किसने लिखा है। फिर होगी बॉडी, तो बाई में नेम ऑफ द राइटर होगा। बॉडी में तीन चीज़ें होंगी। पहली होगी डिफाइन करेंगे आप कि क्या टॉपिक लिख रहे हैं, दूसरे में आप बताएंगे, एक्सप्लेन करेंगे, और तीसरे में कंक्लूड करेंगे। तो ये डेफिनेशन और एक्सप्लेनेशन और कंक्लूजन में क्या-क्या चीज़ें आएंगी वो हम नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं। ये की पॉइंट्स हैं। सो, एक आर्टिकल में तीन पैराग्राफ होने चाहिए मिनिमम, ज़्यादा भी हो सकते हैं, एग्जाम पर्पस में तीन पैराग्राफ सफिशिएंट हैं। पहला है डेफिनेशन, जैसा कि हमने पिछले स्लाइड में देखा। तो पहले आप टॉपिक को डिफाइन कीजिए, उसके बारे में बताइए कि वो टॉपिक है क्या। फिर बताइए tell about the people related to और अफेक्टेड बाय this topic. उस टॉपिक से रिलेटेड कौन-कौन लोग हैं या उसका किसके ऊपर प्रभाव पड़ता है, उससे जुड़े हुए कौन से लोग हैं, वो सब बातें आप इसमें बताएंगे। टाइप्स बताएंगे कि इस टॉपिक के या इस विषय के कितने हिस्से हैं, कितने टाइप्स हैं, वो सब बातें भी आप यहाँ पे डेफिनेशन में बताएंगे। Next is explanation.
आप उस टॉपिक को अब डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे। पहली चीज़ बताएँगे, टेल सम एग्जाम्पल्स, कुछ उदाहरण दीजिए। Experience based self and others, अपने कुछ अगर एग्जाम्पल्स हैं आपके एक्सपीरियंसेस हैं उस टॉपिक से रिलेटेड तो वो बता सकते हैं, या दूसरों के एक्सपीरियंसेस को भी आप शेयर कर सकते हैं, उनके कोटेशंस भी दे सकते हैं आप, उनके कही हुई बातें भी आप यहाँ पर बता सकते हैं। फिर बताएँगे डाटा के बारे में। कोई भी सूचना सिर्फ रैंडम ऐसे ही हवा में नहीं बता देनी है, उसके बारे में कुछ कंक्रीट फैक्ट्स भी देने हैं। तो ये जो डाटा होगा वो नंबर्स में या परसेंटेज में या ग्राफ में, इस तरह की सूचनाओं के बारे में, इस तरह से सूचनाएँ आप वहाँ पर देंगे डाटा को। Then as I told you in this first line कि कुछ कोटेशंस भी आप देंगे। Quote some important lines told by eminent people. इस विषय में जो टॉपिक आप लिख रहे हैं उस टॉपिक पे किसी जानकार या किसी बड़े व्यक्ति ने कोई बात कही है तो आप वो लाइन भी कोट कर सकते हैं एक्सपीरियंसेस और डाटा के साथ। फिर agencies involved with the said topic और थीम, इस विषय से जुड़ी हुई कोई संस्था है जो इसके ऊपर कार्य कर रही है या इस विषय के बारे में वो अपनी बात कह रही है, तो उस एजेंसी, उस संस्था का भी आप मेंशन कर सकते हैं, नाम बता सकते हैं। आप गवर्नमेंट एजेंसीज, एनजीओज या फिर वेबसाइट्स का भी इंफॉर्मेशन दे सकते हैं जहाँ से ये सूचना आपने कोट की है, जहाँ से एक्सपीरियंसेस दूसरों के आपने कोट किए हैं, बताए हैं। फिर कंक्लूजन, कंक्लूजन में what is your personal opinion related to the topic, आप इस विषय के बारे में क्या सोचते हैं, क्या जानते हैं, क्या महसूस करते हैं, वो अब बताने की बारी आ गई है थर्ड पैराग्राफ में। फिर what is the present and future scenario of the talked topic, अभी उस टॉपिक की क्या पोजीशन है, कोई चीज़ पहले ख़राब थी, अच्छी थी, या अब ख़राब या अच्छी हो गई है, क्या इम्प्रूवमेंट हुआ है, क्या डाउनग्रेडेशन हुआ है, उसके बारे में भी आप यहाँ पे मेंशन करेंगे लास्ट कंक्लूजन में अपने ओपिनियन के साथ साथ। Now let's see an example of article writing. हम यहाँ पर एक एग्जाम्पल देखेंगे Article Writing का। टॉपिक हमने लिया है एम्प्लॉयमेंट, तो इसे कैसे लिखेंगे। सबसे पहले ऊपर टॉप पे ये लाइन लिखेंगे, एक दो वर्ड्स लिखेंगे, Article Writing या सिंपल आर्टिकल लिखेंगे, ताकि ये पता चल जाए सामने वाले को, पढ़ने वाले को कि ये क्या लिखा हुआ है। फिर आप लिखेंगे एम्प्लॉयमेंट हेडिंग देंगे, टाइटल देंगे, फिर एक लाइन का गैप छोड़ते हुए लिखेंगे बाई, किसने ये आर्टिकल लिखा है, Rajesh, Rajeshwari, Suresh, Sureshwari, it can be any name, आपको नाम बताइए। फिर एक लाइन गैप छोड़ करके आप पैराग्राफ स्टार्ट करेंगे। फर्स्ट पैराग्राफ में आप डिफाइन करेंगे पहले। For example, employment is a paid job situation of an individual, ये डेफिनेशन हो गया। इसके बाद आप उसके बारे में कुछ और भी डिटेलिंग बताएंगे। Employment is one of the basic requirements of a common man belonging any country in the world for economic sustenance. किस लिए वो ज़रूरी है एम्प्लॉयमेंट, ये बता दिया। Then you can tell about the types. There are four types of employments, full time, part time, seasonal और टेम्पररी। तो ये एक पैराग्राफ, एक स्ट्रक्चर आपका तैयार हो गया फर्स्ट पैराग्राफ का, जिसमें आपने डिफाइन किया, टाइप्स बताए और वो किससे रिलेटेड है, वो कॉमन मैन से रिलेटेड है ये टॉपिक, तो ये भी आपने बता दिया। किस लिए ज़रूरी है, फॉर इकोनॉमिक सस्टेनेंस, ये भी बता दिया आपने। दूसरा पैराग्राफ जो कि था डाटा और फैक्ट से रिलेटेड है ये। So we have taken the information from our website called Economics Time. So according to Trading Economics Time, the name of the website is tradingeconomicstime.com website, there is visible disparity in employment rate among G20 countries. कि G20 countries जो हैं, जिसका कि इस साल हमारे 2023 में भारत होस्टिंग भी कर रहा है, होस्ट है G20 countries के प्रोग्राम का, सेमिनार का। तो ये जो डाटा है G20 countries का, उसके हिसाब से हमें दिखता है कि बहुत ही ज़्यादा डिस्पैरिटी है एम्प्लॉयमेंट रेट की अलग-अलग देशों में। तो मेक्सिको में एम्प्लॉयमेंट रेट 97.6% है। So this is Mexico has 97.6% employment rate, while India has only 43.3% of the employment rate. Most of the people are employed in education and general medicine worldwide. The highest growing employment sector is retail market. तो आपने बहुत कैटेगरिकली आपने डाटा भी दे दिया, उसका सोर्स भी बता दिया, फिर आपने ये भी बताया कि आ, किस किस सेक्टर में सबसे ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट वर्ल्ड में होता है। तो एजुकेशन सेक्टर में होता है, टीचर्स बनते हैं लोग, या फिर जनरल मेडिसिन में नर्सेज वगैरह भी बनते हैं। आ, ये हाईएस्ट रेशियो है। फिर आपने बताया कि भविष्य में किस सेक्टर में एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज़ हैं, वो है रिटेल मार्केटिंग का सेक्टर है। देन आप अपना ओपिनियन बताएंगे थर्ड पैराग्राफ में। In my opinion the governments should prioritize the employment opportunities to develop the lifestyle of their countrymen. In a third world country like India, employment is necessary to develop the GDP, GDP and GHI, gross human, uh, this is gross happiness index, sorry, this is gross happiness index by a comprehensive policy. तो ये तीन पैराग्राफ में आपने सूचनाएं दे दी हैं, ये इन्फॉर्मेशन दे दी है। इस तरह से आपका एक कॉम्प्रिहेंसिव पैराग्राफ या फिर आर्टिकल तैयार हो गया है। Thank you very much. If you have any questions, please mail me at nityanandesh dot v n s at gmail dot com. Thank you very much.